नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand बोर्ड रिजल्ट का करना होगा थोड़ा इंतजार। Jharkhand बोर्ड दसवीं और बारहवीं परीक्षा का रिजल्ट मई के आखिरी हफ्ते से जून के पहले हफ्ते में अपलोड किए जाने की संभावना जताई जा रही है। अभी तक Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने इस बाबत कोई इन्फॉर्मेशन जारी नहीं की है। बता दें, बोर्ड की परीक्षा 2022 में शामिल हुए स्टूडेंट को सलाह दी जाती है कि वे ऑफिशियल नोटिफिकेशन का इंतजार करें। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने मार्च अप्रैल 2022 में हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की परीक्षा का आयोजन किया था। इस साल Jharkhand बोर्ड परीक्षा ऑफलाइन मोड में हुई थी और इसमें कोविड प्रोटोकॉल का खास तौर पर पालन किया गया था। बता दें, Jharkhand बोर्ड रिजल्ट 2022 से जुड़ा कोई अपडेट अब तक नहीं मिला है। दसवीं बारहवीं की परीक्षा में शामिल हुए छः लाख अस्सी हज़ार चार सौ छियालीस स्टूडेंट को अपने बोर्ड रिजल्ट घोषित होने का बेसब्री से इंतजार है। Jharkhand board result 2022 academic council की ऑफिशियल वेबसाइट जैक रिजल्ट डॉट कॉम पर अपलोड कर दिया जाएगा। Jharkhand में 25 मई तक बारिश के आसार। Jharkhand के मौसम का मिजाज अभी लगातार बदल रहा है। मौसम विभाग ने ये अंदेशा जताया है कि आज भी राजधानी रांची के कई जगहों पर अगले दो से तीन घंटे तक बारिश हो सकती है। इस दरमियान कई इलाकों में गर्जन के साथ तेज हवा चल सकती है। बता दें, राज्य में 25 मई तक बारिश के आसार नजर आ रहे हैं। 24 घंटे में राज्य के कई इलाकों में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हुई है। वहीं बोकारो जिले में भीषण गर्मी देखने को मिल रही है। इस दौरान सबसे अधिक वर्षा छत्तीस पॉइंट आठ मिलीमीटर जामताड़ा के जिले में हुई। डाल्टनगंज में सबसे अधिक तापमान चौवालीस पॉइंट सात डिग्री से दर्ज किया गया, जबकि देवघर में सबसे कम पच्चीस पॉइंट आठ डिग्री दर्ज किया गया है। हेमंत सोरेन के सीबीआई जांच का मामला सुप्रीम कोर्ट में। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को लीज आवंटित करने और उनके करीबियों के सेल कंपनियों में निवेश के मामले में Jharkhand हाईकोर्ट के अंतरिम आदेश के खिलाफ Jharkhand सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी दाखिल की है। शुक्रवार को इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है। सरकार ने हाई कोर्ट के उस आदेश को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है, जिसमें अदालत ने ईडी से सीलबंद लिफाफे में रिपोर्ट मांगी थी। सुनवाई के दौरान सरकार का पक्ष रख रहे वरीय अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने अदालत को बताया है कि हाई कोर्ट के आदेशों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने तक अदालत को इस मामले में सुनवाई स्थगित कर देना चाहिए। सीएम हेमंत से कांग्रेस प्रभारी ने की मुलाकात। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से गुरुवार को Jharkhand कांग्रेस प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे ने मुलाकात की है। इस दौरान राज्यसभा चुनाव में कांग्रेस की दावेदारी समेत राज्य की वर्तमान हालात पर चर्चा की। इस मौके पर प्रदेश प्रभारी श्री पांडे ने सीएम श्री सोरेन से राज्यसभा चुनाव में कांग्रेस के प्रत्याशी को समर्थन करने की अपील की।
साथ ही बीजेपी पर भी जमकर निशाना साधा। बता दें कि बुधवार को कांग्रेस कोटे के चार मंत्री समेत प्रदेश अध्यक्ष राकेश ठाकुर ने भी सीएम श्री सोरेन से मुलाकात की थी। नाटक धरती अब्बा के मंथन। रांची यूनिवर्सिटी के आर्यभट्ट सभागार में नाटक धरती अब्बा का मंचन हुआ। इस मौके पर बॉलीवुड अभिनेता मनोज बाजपेयी ने कहा कि रंगमंच की पृष्ठभूमि होने के कारण अक्सर रंगभूमि की ओर खींचा चला आता हूँ। दर्शक के बिना आयोजन आयोजन नहीं होता। कलाकारों की मेहनत रंगमंच की यात्रा और भाव में झलकती है। इसलिए रंगमंच सिर्फ अभिनेता ही नहीं, व्यक्ति को इंसान बनने में भी मदद करता है। साथ ही उन्होंने कहा है कि अभिभावकों को रंगमंच से वास्ता और रिश्ता अपने बच्चों के लिए रखना होगा। रंगमंच बच्चों का सर्वांगीण विकास करता है। इससे न सिर्फ बच्चों की रचनात्मक बढ़ती है, बल्कि उन्हें अच्छा इंसान और नागरिक बनने में सहयोग मिलता है। कोरोना काल में Jharkhand के 277 स्कूल बंद हुए। Jharkhand में वर्ष 2020-21 में 277 विद्यालय बंद हो गए। कोविड काल में Jharkhand समेत देश के 15 राज्यों में चार हज़ार नौ सौ बहत्तर विद्यालय बंद हुए हैं। बंद होने वाले स्कूलों में ज़्यादातर निजी स्कूल हैं। इस दौरान राज्य में बच्चों के कुल नामांकन में लगभग कुल एक लाख छब्बीस हज़ार की कमी आई है। प्री प्राइमरी कक्षाओं में जहां बच्चों ने स्कूल छोड़ दिया, वहीं कक्षा छः से बारहवीं तक बच्चों की संख्या बढ़ गई है। रिपोर्ट के अनुसार प्री प्राइमरी से कक्षा पाँच तक बच्चों की संख्या में दो लाख तिरासी हज़ार तीन सौ अट्ठाईस की कमी आई है। वहीं कक्षा छः से बारहवीं तक में बच्चों की संख्या एक लाख छप्पन हज़ार छः सौ इक्यावन बढ़ गई। ऐसे में और ओवर बच्चों की संख्या एक लाख छब्बीस हज़ार छः सौ सतहत्तर की कमी आई है। Jharkhand के बच्चों को डायरिया से बचाने के लिए रोटा वायरस की मिलेगी नई दवा। Jharkhand के बच्चों को डायरिया से बचाने के लिए नई दवा का उपयोग होगा। नई दवा तरल रूप में होगी, जिसके एक वायल से एक ही बच्चे को दवा दी जाएगी। इससे पहले रोटा वायरस की दवा पाउडर में होती थी, जिसे तरल रूप में तैयार कर बच्चों को लगाया जाता था। वहीं नई दवा लिक्विड रूप में होगी, जिसे तैयार करने की जरूरत नहीं होगी। स्वास्थ्य विभाग ने इसकी खेप जिला अस्पताल के सेंटरों में पहुंचा दी है। रांची में गुरुवार से टीकाकरण होगा। बता दें, डायरिया के अधिकांश मामले रोटा वायरस के कारण शिशु चिकित्सा डॉक्टर अमिताभ कुमार ने बताया है, देश में सबसे ज़्यादा डायरिया के मामले रोटा वायरस के कारण ही होते हैं। Jharkhand में जिला परिषद के अध्यक्ष पद के लिए आरक्षण सूची जारी। Jharkhand राज्य निर्वाचन आयोग ने राज्य के सभी 24 जिलों में जिला परिषद के अध्यक्ष पदों के आरक्षण सूची जारी कर दी है। इसके तहत पलामू जिला परिषद अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित किया गया है, जबकि पिछले दो बार से यह सीट अनुसूचित जाति महिला के लिए आरक्षित था। बता दें, Jharkhand पंचायत राज अधिनियम के तहत राज्य में चल रहे पंचायत चुनाव के तहत सभी जिलों में जिला परिषद के अध्यक्षीन पदों का आरक्षण संबंधित अधिसूचना जारी कर दी गई है।
गिरिडीह में किराए के मकान में चल रहा 125 आंगनवाड़ी केंद्र। गिरिडीह जिले के 125 आंगनवाड़ी केंद्र किराए के मकान में चल रहे हैं। इन केंद्रों का भवन अब तक नहीं बना है। जिला परिषद द्वारा आंगनबाड़ी केंद्र का भवन बनाया जाता है और भवन निर्माण की राशि सरकार जिला परिषद को आवंटित करती है। पिछले दो वर्षों से भवन निर्माण मद में सरकार ने राशि आवंटित नहीं की है। ऐसे में ये आंगनबाड़ी केंद्र किराए के मकान में चल रहे हैं। विभाग से मिली जानकारी के अनुसार आंगनबाड़ी केंद्र चलाने के लिए हर माह प्रति केंद्र सात सौ पचास रुपये समाज कल्याण विभाग मुहैया कराता है, लेकिन विभाग से राशि आवंटित नहीं होने के कारण यह राशि भी पिछले एक साल से बकाया है। ऐसे में आंगनबाड़ी सेविकाओं की परेशानी बढ़ गई है, क्योंकि मकान मालिक आए दिन किराए मांगते हैं। गुमला में दो सब इंस्पेक्टर की पुलिस जवानों ने की पिटाई। गुमला जिला अंतर्गत घाघरा थाना क्षेत्र के चपका क्लस्टर में चुनाव कार्य में लगे दो पुलिस पदाधिकारियों के साथ हवलदार और सिपाहियों ने मारपीट की है। बताया गया है कि हवलदार और सिपाहियों ने नशे की हालात में मारपीट की है। इस मामले की जानकारी मिलते ही पुलिस पदाधिकारी ने जाँच शुरू कर दी है। फिलहाल इस मामले में पुलिस पदाधिकारी कुछ भी बोलने से बच रहे हैं। दूसरे चरण में पश्चिमी सिंहभूम में 60 प्रतिशत वोटिंग। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के द्वितीय चरण के तहत पश्चिमी सिंहभूम जिले में 60 प्रतिशत वोटिंग हुई है। जिले के मनोहरपुर, अनंतपुर, गुदड़ी, नुआमुंडी व टोटो प्रखंड में करीब 60 प्रतिशत मतदान हुआ है। मतदान पूरी तरह से शांतिपूर्ण रहा। इस दौरान मनोहरपुर में बावन प्रतिशत, अनंतपुर में साठ प्रतिशत, गुदड़ी में बावन प्रतिशत, नोआमुंडी में साठ प्रतिशत और टोटो प्रखंड में पचपन प्रतिशत वोट डाले गए। वोटिंग को लेकर मतदाताओं में सुबह से ही उत्साह रहा। सुबह से ही लोग बूथों पर पहुँचने लगे थे। हेमंत सोरेन को आईएएस पूजा सिंघल ने दिया खदान। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्थर खदान आवंटन मामले में ईडी की ओर से झारखंड हाईकोर्ट में शपथ पत्र दाखिल किया गया है। इसमें कहा गया है कि सीएम हेमंत सोरेन को खनन लीज आवंटित करने में खान सचिव पूजा सिंघल ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े मामलों में भी वह शामिल रही है। इसका साक्ष्य भी ईडी को मिला है। इसके बाद chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत ने सभी प्रतिवादियों को 23 मई तक जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। शपथ पत्र में ईडी ने झारखंड हाई कोर्ट से आग्रह किया है कि अदालत में ईडी की ओर से प्रारंभिक जाँच रिपोर्ट और अलार्मिक दस्तावेज सौंपे गए हैं। वह झारखंड पुलिस और झारखंड सरकार के नियंत्रण वाले किसी प्राधिकार को नहीं सौंपे जाए। आईएएस पूजा सिंघल को आज कोर्ट में पेश करेगी ईडी। निलंबित आईएएस पूजा सिंघल व उनके चार्टर्ड अकाउंटेंट सुमन कुमार की रिमांड अवधि 20 मई को समाप्त हो जाएगी। उनकी रिमांड बढ़ेगी या उन्हें जेल जाना होगा या शुक्रवार को ईडी की विशेष अदालत के फैसले पर निर्भर करता है। अब तक जो बातें सामने आ रही है उसके अनुसार निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल की रिमांड अवधि बढ़ सकती है। सीएस सुमन कुमार ने अधिकतम रिमांड अवधि को पूरा कर लिया है, इसलिए उनका जेल जाना तय माना जा रहा है।
राज्यसभा चुनाव में रघुवर की जय जय, पहली दावेदारी दास की। Jharkhand में मौजूदा सियासी उठापटक के बीच राज्यसभा चुनाव की चर्चा ही भले ही थोड़ी कम हो रही हो, लेकिन राजनीतिक दलों में खाली हो रही राज्यसभा की दो सीटों को लेकर सक्रियता तेज हो गई है। 10 जून को होने वाले चुनाव के लिए झामुमो, भाजपा व कांग्रेस किसी ने भी अब तक प्रत्याशी घोषणा नहीं की है। झामुमो और कांग्रेस में प्रत्याशी को लेकर जहां रस्साकसी चल रही है, वहीं भाजपा का प्रत्याशी कौन होगा इसे लेकर भी सस्पेंशन बना हुआ है। राज्यसभा चुनाव के लिए फुरकान अंसारी कांग्रेस की पहली पसंद। Jharkhand राज्य हज समिति के चेयरमैन सह विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी विधायकों से मिलकर पूर्व सांसद फुरकान अंसारी को राज्यसभा भेजने के लिए समर्थन मांग रहे हैं। डॉक्टर इरफान अंसारी सभी विधायकों को एक मंच पर लाने का प्रयास कर रहे हैं। सूत्रों के अनुसार फुरकान अंसारी की स्वच्छ छवि और अनुभव को देखते हुए कांग्रेस के लगभग सभी विधायकों ने उनके नाम पर सहमति दे दी है। मीडिया से मुखातिब होते हुए डॉक्टर इरफान अंसारी ने कहा है कि फुरकान अंसारी साहब पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, उन्होंने कांग्रेस को अपने खून पसीने से सींचा है। हेमंत सोरेन आज चुनाव आयोग को देंगे जवाब। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन खनन पट्टा मामले में भारत निर्वाचन आयोग द्वारा भेजी गई नोटिस का जवाब शुक्रवार को देंगे। जानकारी के मुताबिक विशेष प्रतिनिधि के जरिए निर्वाचन आयोग को जवाब सौंपा जाएगा। इसकी संभावना है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन खनन पट्टा मामले में न्यायालय में चल रहे मुकदमे का हवाला देकर निर्वाचन आयोग से निर्णय का इंतजार करने का आग्रह करेंगे। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ नेता के मुताबिक जवाब शुक्रवार को सौंप दिया जाएगा। अवैध खनन व परिवहन को लेकर जिला प्रशासन सख्त। रांची उपायुक्त छवि रंजन द्वारा अवैध खनन और परिवहन की रोकथाम के लिए मिशन मोड में कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया है। उपायुक्त द्वारा जिला परिवहन पदाधिकारी, जिला खनन पदाधिकारी, अनुमंडल पदाधिकारी सदर एवं बुड्डू, अनुमंडल पुलिस उपाधीक्षक बुड्डू, पुलिस उपाधीक्षक बेड़ो, खलारी और सिली को इस संबंध में आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए हैं। जिला परिवहन पदाधिकारी को उपायुक्त द्वारा बिना नंबर प्लेट, अस्पष्ट नंबर, अपठनीय नंबर की गाड़ियों के परिवहन की रोकथाम के लिए मिशन मोड में कार्रवाई सुनिश्चित करने को कहा गया है। Jharkhand पंचायत चुनाव में दूसरे चरण में अड़सठ प्रतिशत वोटिंग। Jharkhand पंचायत चुनाव 2022 के तहत दूसरे चरण की सात हज़ार उनतीस सीटों पर गुरुवार को शांतिपूर्ण मतदान संपन्न हो गया है। इस चरण में भी जमकर वोट पड़े। प्रारंभिक आंकड़ों के अनुसार राज्य के 16 जिलों के 50 प्रखंडों के आठ सौ बहत्तर पंचायतों में अड़सठ प्रतिशत मतदान हुआ। इस तरह दूसरे चरण में पहले चरण के बराबर मतदान हुआ है। पहले चरण में भी अड़सठ पॉइंट एक पाँच प्रतिशत वोट पड़े हैं।
जेपीएससी मेंस रिजल्ट जारी। Jharkhand लोक सेवा आयोग ने Jharkhand संयुक्त सहायक अभियंता सीधी भर्ती मुख्य परीक्षा का परिणाम गुरुवार को जारी कर दिया है। यह परीक्षा पिछले वर्ष 22 से 24 अक्टूबर को आयोजित की गई थी। उम्मीदवार अपना रिजल्ट देखने के लिए आधिकारिक वेबसाइट jpsc.gov.in पर लॉगिन कर सकते हैं। आयोग के अनुसार मुख्य परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों का साक्षात्कार 30 मई से होगा। आयोग साक्षात्कार का विस्तृत कार्यक्रम बाद में जारी करेगा। हाई कोर्ट ने रांची डीसी की इज्जत उतारी। Jharkhand हाई कोर्ट ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के लीज आवंटन मामले में रांची के उपायुक्त छवि रंजन की ओर से शपथ पत्र दाखिल करने पर फिर से कड़ी नाराजगी जताई है। Chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत ने कहा है कि रांची के उपायुक्त स्वयं एक मामले में अभियुक्त हैं। नियमानुसार उन्हें स्वयं के मामले में शपथ पत्र दाखिल करने का अधिकार नहीं है, तो वह सरकार की तरफ से कैसे शपथ पत्र दाखिल कर सकते हैं। अदालत ने मौखिक रूप से कहा है कि सरकार ने बढ़िया अधिकारी को शपथ पत्र दाखिल करने के लिए चुना है, जिनके खिलाफ स्वयं मामला चल रहा है। प्रेमिका का गर्भपात कराने अस्पताल लाया प्रेमी, भंडा फूटा। राजधानी रांची के डोरंडा थाना की पुलिस ने शादी का झांसा देकर यौन शोषण करने के आरोपित को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपित हजारीबाग के गिद्दी के सूरी टोला निवासी कुमार उर्फ नवीन साहू है। उनके खिलाफ डोरंडा इलाके की रहने वाली एक युवती ने शादी का झांसा देकर यौन शोषण का आरोप लगा एफआईआर दर्ज कराई थी। पीड़िता के अनुसार आरोपी ने शादीशुदा होने के बाद छुपाकर युवक ने उसके साथ यौन शोषण किया। इससे वह गर्भवती हुई तो गर्भपात की कार्रवाई दिया। शादी के लिए दबाव बनाने पर आरोपित ने पीड़िता की अश्लील वीडियो सोशल मीडिया में वायरल करने की धमकी भी दी है। सीएम हेमंत की बहन ने जीता जिला परिषद का चुनाव। Jharkhand में रामगढ़ जिले के गोला पश्चिमी जिला परिषद सीट से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की बहन रेखा कुमारी सोरेन चार हजार चार सौ अट्ठासी मतों के अंतर से चुनाव जीत गई है। मतगणना के तीसरे दिन गुरुवार को उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी वर्तमान जिला परिषद सदस्य कपिल देव मुंडा की पत्नी नेहा देवी को शिकस्त दी है। बता दें, कपिल देव मुंडा की पत्नी के हारने के बाद इस सीट से भी आजसू का कब्जा समाप्त हो गया है, क्योंकि कपिल देव मुंडा आजसू नेताओं की श्रेणी में शुमार हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.